वाहे गुर्जी का खाल सा वाहे गुर्जी की फते प्रोग्राम बाबाणिया कहानिया वेच देश्व देश्टे सारे दर्श कांदा मैं रंदीप सिंग तै दिलो स्वाक्त करदा प्यारे दर्श को हर वार दी तरह आज जैसी फिर एक होर पंत दी शक्षिये दिनाल हाजरा असी कल बाद करांगे तानुगरू गोविन सिंग महराज दे जीवन दे बारेच कवी अल्ला जार खान ने बहुत प्यारी गाल लेखी अपनी कलम दे नाल करतार की सोगांद है वा नानक की कसम है जितनी वी गोविन्द की हो तारीफ वो कम है गोविन सिंग महराज दी तरीफ तुसी कितों शुरू करोगे जदो तरीफ शबद होंदा है ना दानस बंदा वेच एक विचार वी तरीफ ओ जो गैरां दे मूवी चोंई निकले कोई सिख बुद्दी जीवी, कोई सिख इतियासकार, कोई सिख परचारक गुरू गोविन सिंग महराज दी तारीफ करे अज़आवक है मि जब वसी दुनिया दे तमाम इतियासकारा को वख़ भुद्दी जीवी आ नू जो साहितरचेता अने नभी देखने आ ते शैद ही कोई दुनिया दा इस तरह दा साहित रचता होगेगा जिनने गुरू गोबिन सिंग दी किसे ना किसे रूप वेच तारीफ जड़िये तो ना कीती होगे इस फैरिष्ट वेच तुसी अला यार खां जोगी दा जिकर कीता है इस तों अलावा साठे देश दे अंदर आरिया समाजियां दे एक बहुती तुरंतर परचार कोई ने लाला दौल तरह जी जे उना दी गल करिये ते जदो ना ने गुरू गोबिन सिंग मारा जी दी जीवन किताब जड़ी ये बाद वेच ओधा पंजाबी वेच विया नवाद होया बिलकुर मैंनू लगदा है जिन्ने वी कौम दे परचार कने जदो ना ने गुरू गोबिन सिंग जी दे जीवन बारे कुछ बोलना हुए तो उसाइब कमाल नो जरूर पढदे ने क्योंके बड़ किती और वचार वटा अंदरे वेच उना ने कहा दिता भी लाला जी तुसी किताब बड़ी सोनी लिखी है बड़ी मकबूल है बड़ी प्रवान चड़ी है पर सानू एक गल्दी समझ नहीं आई तुसी जे तो अनू लिखन दा ही शोंक सी ते तुसी किसे अपने अवतार द ते लिख दे ता उने दे जवाब देता ओबड़ा बाकमाल हो कहीं दा भी मैं तमाम पेगंबरां ते अवतारां दी जीवनी लेके ते बैठ गया मैं उनना दा अनलसिस कीता मैं वासुदेव किशन दी जीवनी गीता दे रूप वेच रमायन दे रूप वेच परसराम शुक सारे आँ दी जीवनी पढ़ देया पढ़ देया पढ़ देया पढ़ देया मैं इस नतीजे ते पहुंचे आभी जीवनी लिखनी दौलतरा है ते ओ गुरू गुबेंसिंग दी जीवनी जड़ी लिखी जदो असी पंजाबी साहित दी गल करने आजी ते ओदो जे पंजाब तब की बात कहूं होन अब की अगर ना होते गुरू को बेंद सिंग तो सुनत होती सब की आज भी जदो साथे देश दा कोई राजनेता यू एनो वेच जानदा है वो थे बड़े फकरनाल कहिंदा भी साथे मल्टी कल्चर है पर ये पोर जानदा अब ये मल्टी कल्चर दिता कि ने जदो आसी ऐस मल्टी कल्चर दी बनियाद दी गल करने है तिसे कौम दे महान विद्वान कवी संतोक सेंग केंदे ने शाय जाती एकता इन एकता बिलाए जाती होबती कुचीलता कतेबन कुरान की पाप परपाक जाते तरम तसक जाते बरन गर्क जाते सैथ बिधान की देवी देव देहरे संतोक सेंग दूर होते रीत मिट जाती कथा बेदन पुरान की और सिरी गुरु गोबंद सेंग पावन परम सूर मूर्त ना होती जो पै करुना निधान की तो ये मल्टी कल्चर, मंदरा पर टाल नहीं संखड़कने, किसे मूर्थी दी स्थापना नहीं सी होनी। ये थे सिर्फ एक कोई मझभदा बोल बाला होना सी। आ जड़ा मल्टी कल्चर है ये मल्टी कल्चर गुरू गूबेंद संग दी देन है। तुसे ही वाक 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 विद्वाना दी गल केती जोगी अलाजार खान दी गल भी होई बुल्ले शादी गल होई जी पाई नंदलाल जी जड़े आसे के इतिहास देवेच उन्हा दा नाम बहुत तुरू तारेदे वांग चमकदा है उन्हाने में गुरू गुबें सिंग महा पर चलता है उपने एक रुबाईच को है ना मरन तो बाद हवानों को एक मेरे टेपारुपकार करें भिजगो मैं महाद मैं आगंदा कर दे ना मेरी खाक नू लेके किसे और दे दरते ना जाईं जाईं जे ले जाना हैं तो सिर्फ गुरू गुबेंस थे दरते ले जाईं लोग कैंड़ के नांदलाल जड़ा है, यह हर जाई है, तो तुसी होना दी अकीदत वेखो ते एनी अकीदत जदों किसे पैगंबर चुन दी है, यह मतलब होदे मान्च बहुत ज़ादा जड़ा है, उदे प्रती महा सतकार दी जड़ी है, उपावना है. तान गुरु गोबिन सिंग महाराज दे जीवन नू समझन वास्ते सानू सोचन दे तेज दरार कोड़े उत्ते सवार होना पाएगा, एक आल जड़ी है किसे विदवान ने कई है, गुरु गोबिन सिंग महाराज दा सर पक्खी जीवन समझन वास्ते वाक्या सानू जड़ी है बहुत उच्छी सोच चाही दिए पर असे कल करांगे गुरू गविन सिंग महराज दा परकाश किथे होया ति उन्याद के बालपन से क्वार Friends के में बतीत होया गुरू गविन सिंग महराज दा पावन परकाश बहुर दी राजतानी जिदा पुराणा ना पाटली पुत्तर है अजकल असी पटना जाँ पटना सैब कही नहीं है उस पावन तरती दे उते होया और माराज जिदा जड़ा बचपन सी ओ जितों तक बीतंदा स्वाले जदों सी इतिहास पढ़ने आते हो दे वेच जड़ियां राजनी तक प्रस्थ गार नहीं साँ माराज गुरु तो एक बादर साब दो हिंदू राजयां दा आपस वेच संदी कराण वास्ते असाम गए होई साँ तो एथों ही पता लगदा है भी देश्थियां प्रस्थितियां की साँ एक पुर्खी राज सी जलाले बादशाई दा वकत सी और बहुत ही कटर और जालम किसम दा समराट औरंग जेव ओ हिंदुस्तान दा बेताज बादशा है और ओ दे कोड़ एक रूल है डिवाइड एंड रूल है जे असाम दे जड़े होमिया ने ओ भी मूल रूपच हिंदू ने और एथों जड़े राजे नो पेजदा है ओ भी एक हिंदू ह ओदे पिछे ओदी चाल सी जे मेरा पेज़े हो जर्नेल जेत जान दा है ते तामी मेरे आथच लड़ू ते जे ओ नहीं जेत दा ते दूआ पास हैं तो हिंदू फाओ जी मरदी है ओदे विच्वी मेरा फैदा है इन प्रस्तितियां वेच मामा करपाल चान जी ते माता गु और गुरू तेक बादर साब मारे सचे पाथचा दे सदकार योग माता जी ने तो उन्हा ने जिस कदर परवरिश की ती क्योंकि आम तोरते मनोबग्यानी के इंदे ने भी बच्चे दी जड़ी शिक्षियत है ओपांच साल तक त्यार हो जान दी है तुसी फिजिकली मेंट संदिए भी उन्हादा बच्चपन के में बीते हैं बच्चपन बड़ा बाकमाल बीते हैं बड़े सुचजे टांग दे नाड़ा उन्हा नूँ और पहलू तो उ nerd не तुम्तिय यड़ाए उना पात्रा ने छोटी उमर दे विची कलगी तार पात्षा दी ओषक्षियत नो परक लिया सी जिदी जे शक्षियत नो बहुत सारे लोगा ने बाद विच जाके परक लिया सी इतिहास विच एविए हों दा है कि तानु गुरु तेग भाद महराज दे ग्रै विखे माता गुजरी जी दी कौक तो जड़ा बाल को बेंदर आए तानु गुरु गौबिंज सिंह महराज दे परकाश होया तो बहुत सालाम बाद परकाश होया क्योंके जड़े नान्दकार लगपक तेन दहाकियां तो भी बाद, लगपक तीस साल तो भी बाद, और बड़ी एदे विच एक बड़ा जबरदस्त मैसेज है, अज तुस्य वेक्षो साथे करांदे अंदर व्यानू साल हो जाए, दो साल हो जान, तेन साल हो जान, बच्चा ना होए, ते वो करांदे डैवोर्स तक गल आ जान दिये हो, और कही तरह दे कलेशन देने, तो जैसी गुरू के एकवान वाले, इस एतिहासक ताथ तो मैसेज लगए, ते विखो किड़ा जबरदस्ताथ है, बड़ी तेन दहाकियां बाद, तीस साल तो मी बाद समय बाद, क्योंके हजूर दी ओदो च्छाली साल दी उमर सी, तन्गुरू ते एक भादर साथ दी, जदो बाल गोबिन रहा जी दा, क्योंके मारे दा सोड़ा सो इकीज परकाश होया है, नौमे पाश्चा दा, और गोबिन सिंग मारे दा सोड़ा सोड़ा सो च्हाट वेच होया, तुझे कैलकुलेशन करिये त तेक भाद दरजी दे जीवन विच्चों जाता, नौमाता गुजर जीवन विच्चों सानु जड़ी है, वो नजर ओंदी है साथ, पैसा बस ही गलवाद करांगे, जारी रखांगे गलवाद समा हो गया, ब्रेक दा, पैरे दर्श को ब्रेक तो बाद फिर हाजरू निया प् पैसे बाद करें विच्चों जे खांग्दरास महाराइज पर्काश हो पट झा Do लही परे dabei पतीती पतना सभ तो शीनांदपुर जान दे ओदों हूंडवर्ग के साथ नहीं सहन मताभ्य काफी समा लग दा महीनिया दा नी बलके सालां दा समा लगा क्योंकि एक ते सैभजादे दे सबंद विच सिक संगता दे अंदर बहुत ज़्यादा उत्सा ते प्रेम सी। लिहाजा वो जिते भी माराज अटक देने, ते संक्तां दी अक्सर बेंती उन्दी भी एक देन, दो देन, चार देन हो रटको, तो लिहाजा रस्ते वेच काफी समा लगा, और अनानदपुर साहब दी पावन तरती ते गुरु गोबन सिंग माराज नों कही तरह दी वक्ष व नौमे पाद्शा निकट पर देख रहे हैं भी इस बालक ने कौम दी वागडोर समालनी है, और बड़ी तेजी नालमारा जदो मालवे दा परचार के दौरा कीता, ते उना ने वक वक इंस्टेक्टर जेडे ने ने न्युक्त कीते, और उन लगा तार अपने मेंत करके कल ग चांदनी चौंक दे वेच जिते आज कल गुर्दोरा सरी शीज का इंसाब शिशोबत है, तो उस वेले दिया जिडिया प्रस्थेतिया ने मारा जी लगपग उमर इतियास कर नौक साल दी दस थे, वैसे भी उनीस सो च्याथ दिसंबर सोलां सो च्याथ नमंबर सोलां सो तो उस वेले तुसी देखो भी नौ साल दे बच्चे दी उंगलत वाड़े आता चो छोट जया पीड़ वेच ते ओ बच्चा छेदिकार आ जाए पर नौ साल दी उमर वेच जदो पाई जैता जी पिता गुरु तेक बादर साब दा सीज लेके जान देने ते ओस वेले बाल पर यह में बेंती कर दे हैं कई वरा सी प्रचारक वरग देवेचे गल सोनने हां भी नहीं ए केसां दी दे बड़ी महांता सी बेशक महांता सी पर जड़ा एक नियमावली बनी यह दसमें पात्षा वेले बनी विजे केस रोमा जी कुई बद भी कर दा है तो शिकी तो पतत ह से हो गया ते जिड़े केसा तारी नहीं सां साइज तारी शब्द वर्त लिया उना दा पता ही निसी लग दा ओस वेले दी गाले थे कलगी तरदी त्रीवेच करनी बड़ी जरूरी बन दी है महां कभी संतोक से केंदा शिरी गोबिन सिंग सुनकर ऐसे गर्जत बोले जल धर जैसे इस बिद को अब पंत बनावों सगल जगत मैं बहुबित ताम लाखों जाग के नार एक थाएं तिन मैं मिले एक सिख जाएं सब मैं प्रतक पशानियों पर हैं रले न क्यों हों कैसे करें जथा बकन मैं हंसना चिपै गिरजन भिखै मोर जिम दिपै जयों खारगन मैं बनीत रंग जथा मिरगन मैं केहर आंग तेम नाना पेखन के माहें माम से को सगले पर खाएं जयते हैं उन मैं इस तरह दी कौम बनावांगा ओधी अडेंटिटी ओधी देख इस तरह दी होवेगी वी एक प्लेट फारम ते लखान ओ खड़े उन उनाच मेरा एक खालसा पैरम इक पिशान वख्रीムा जीवेगी जी जीमें घुड़े राकी वख्रीये जीमें हिरना ओठ बब बर शेर वख्रीये जीमें हिरना ओधी पहचान छेडियेंगी hebt शाह जुड़े होगी तुम। पैरा मिट्र है भी थारा साल तो गठते। सड शाल दो काम नियुक नहीं कर साकता। वो योग नहीं समझायाज़न्दा सार्थ, पर यह ते पंच साल तवी योग समझायाजन्दा साता, फिराता रिषा पड़ाता कट इस अग्टिन रख। जोत है, जोत ओहा जुगत साय, वो जोत बलवान है, आत्मा बलवान है, शरीर पावे नौ साल दा है, और हकूमत ने रंजीत नगारा बनाना, कोड़ सुवारी सिखनी सिखानी, तो अन्गुरु गोबिन सिंग महराज जिड़े है, ओ केड़े केड़े शाष्टरां दे वेच नपुन सी, किनना शाष्टरां नो बहुत सुने टांगनाल चलाँ दे सान, तो केड़े साज सान, जिनना दे नाल गुरु साहिव की इतन करदे सान, एवी दे सान, मैंनू शाष्टरां दी, जो तुसी गाल कीती, वैसे ते शैदी कोई शाष्टर होएगा, जिड़ो ना चल पर उनना दी शास्तर विद्या दी नपुन्ता नो लेके ते आस वी चो एक मेनू गल बड़ी प्रीद कर चेता आई, मेरा तवाड़े नाल सांजे करन ते दिल कर दे है, जदो कलगीतार पाद्शाह नो पहाड़ी राजया ने और सूबा दिली, सूबा लहोर, सूबा इसे द्रखत दी शामे बैठके मंजे दे हुते, मोटे मोटे पावे आला मंजा, ओधे उपर बैठके ते ओचोपड खेल रहा है, कलगीतार पाद्शाह ने किले दे विच्छों, ओ जेडे पलंग दे बैठे सां, ओधे पावे दे विच तीर मारे है, जदो तीर मारे है, ते क्योंकि कलगीतार पाद्शा थे तीर ते कटो काट सवा तोला सोना, अगे नोकते लगा हुदा से, जे गुरु गुबेंसिंग मारे है, जे तो कोई शीद होए, ओधी जड़ी किरिया करम करन दी उनना दिक्कत ना वे, ये उनना जमानियां चे कई शैन्शा भी ये तरीका पर गुरु गुबेंसिंग मारे है ये प्रसिद गाले है, तो उनना ने जदो तीर पोट के देखे है किलना के तीर गुरु गुबेंसिंग दे है, और दूसरा सुबह कहन लगा भी ए गुरु गुबेंसिंग दी करामात है, योंकि हो पैगंबर है, उनने करामात ना ले नि अनुके में पता लगा असी एदना सोच रहे हैं ये नुभी मेरी करामात ना समझो क्योंके ऐस वेले तुसी सिर्फ एही सोच सक दे हो भाई ये थे ठीक है भी अपनी शस्तर विद्याना तीर पाविच मारता एक में पता लाग गया भी तुसी असी एदना सोच रहे हैं इस करके तुसी करामाती हो उनना क्या ऐवी करामात ने ये वी मेरा मनोव गयाने भी ऐस वेले तुसी एहो कोजी सोच सक दे हैं तो शस्तर विद्याना लेके जदो पंगाणी दे योद्वे हरी चांदा हुंदा है तो ते हरी चांदनों बड़ा माने मारा आप कहिंदे ने बड़ा कमाल दा तीर अंदा आज है तो तेन निशाने उने मारे तो कहिंदे तरितिंग तीन मारे उसो पेटी मजारंग चुभी चेंच चर्मंग कछु घाएना आएंग कलंग केवलंग जान दासंग बचायां किर्पा काल तेरी पाई जीत मेरी फिर कहिंदे ने जब बान लागी हो तब रोस जागी फिर हजूर कहिंदे ने मैं पत्थे चो तीर कड के चिले ते चाड़ेया कि मैं तीर जदो चलाया ते एक तीर नाळ रही चंद करोड रही या ते हरी चंदा कोड़ा, तिन्हान नू मैं एक तीर नाळ चित कर देता हुण तुसी दुनिया वेच तो आनू को इस तरह दा तीर अंदाज नजर होंदा जिदा तीर केन निशानिया नू इको तीर देनाल मौत ने काट उतार दे विश्व देते आस वेच आज ताके इस तरह दा कोई एग्जेंपल सानू नहीं मिल दी एथ हो तुसी अनमान लाओ वे यो किने महान तीर अंदाज था है और उहाँ विदवांना ने कहा है अपने अपनी नजर नल देख है किसी ने कहा है नहीं किया है को जर्नonenर महान जर्नेल सान्द संद किसी ने क thought ऐ तानगू गोबिंशंग महाराय जड़े सँद और एकको समय पगटवी संद वी संद च तुसी गल्हां विद्वाना दे मुख्वों कहीं आने एउना दी अपनी सोच है। उन्ज गुरू गुबिन सिंग दी तारीफ कर देयां कर देयां शबद बौने हो जानदे। लेकबलरी मुख्वान दी तुसी अला यार खां दी गल्हां कीती है। तुसी गुरू गुबिन सिंग दी तारीफ कर देने तो कहिं दे भी मेनू एक शक है। जदो मैं तरीफ करनी है तो अनू ए लगना भी ये मुबालगा है। मुबालगा कहिं देने किसे गल नू बदाच डाटे करें। मुबालगा है। तु अनू ए लगना मुबालगा है। इसलिए मैं तरीफ करनी तो पहला तो अनू तसली करान ली तो अनू विश्वास चलें लेके। ना भी करतार की सौगंदा है नानक की कसम है। तुसी क्या जितनी भी हो तारीफ गोबिंद की वो कम है। फिर हो कहिंदा अगे जाके भी एक आँख से क्या बुल बुला कुल बहर को देखे। तुसी जदों गल कर देओ वखवख विद्वाना नाल उना तुलना कर नाल तुसी देखो भी मो किड़ा प्रबल एक जजबा एक वकार है भी पुतर 14 साल दे बनवासते चला है माराज दशरत मेल तों शाल मार के खुद कशी कर लेंदे। इब्राहिम वरगा पेगंबर जदों पुतर दी बली देन लागदा है ते आपने सायोगिया नो कहिंदा मेरी आखां ते पटी बन देओ मेनू हिमत नहीं पहिंदी। पर ग महराज द जीवन बड़ा विशाल है। अब गोबि survivesों हैं। आज तक दुनिया है जन Давайте जंगों हैं चाह सायोगित कमाल होबी घुर मेर भान सौब मेरे हम ज्या पर सॉन० कॉछ को ने जिमीन मेरे जयलें। अशूरलादी लडाई सी एए ईूमन राइट साँ ए मनुखता दे अधकारां वासते जङंग साँ और दूसरी गाले अभी गुरू सहिबान दे जडिड़े जङंग साँ वो जिते मनुखता दे अधकारानों लेके सान, human rights नो लेके सान, वो थे वो एक अतरम दे वरोध जान्ग सान, जिते जिते भी अनर्व थुन्दा सी ना, जिते उननों लगदा सी जदों कलगी तर पाशा कें दे संत उबारन, संता नों उबारन वास्ते, दुश्टां दा संग करन वास्ते, यह जड़ी ते गह में चुकी है. वदे रेकर के जड़े पहाडी राजे सी, ओ भी गुरु गोबिन सिंग महाराज दे जड़े विचारता राजे उस जिदे इर्खा कर दे से, ओ इर्खा दा कारण की सी? देखो, उस इर्खा दा कारण एक ते सी सिदान तक ता और दूसरा सी, जड़ी इर्खा है न, यह हमेशा ओदों दी है, जड़ों तो अनुए लगदा भी कोई मेरे नड़ों, बदेरे, सतकार योगे, जहां त्रक्की चे, तो उना दी इर्खा वैसे जड़े आसवेच ताथ वेखी है, तो पीमचांदा हो थे उना, प्रशादिय थी, पंचकला, शस्तर, कनात, इत्यादक पांच अदपुत, ओ पदार पेटामा, जड़ियां इसाम दा राजा लेके आया सी, ओ मंगणियां, ते कलगी तरदा है कहना भी यह संगत दिया मानते नू मैं नहीं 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 दे साकडा, ओथों शुरू होया, पर यह जदों सी विस्थार नाल जावांगे ते जदो महाराज अमर शाकन दी प्रेड़ना कर दे तो कि ने साड़ेली बाटा वखरा, सानू कशेरे दी खोल देती जाए, इत्यादक इत्यादक इत्यादक, शिदा अंतक मात पे एद्वी संग, ते एक उना दी इरखा दा कारंसी, गुरू ग कोबिन सिंग महाराज सरसा नदी दे कनारे ते परवार वशोड़े तो बाद चमकार दी जंग जड़ी ओ लड़ दे है, ताड़ी मार के चमकार दी गड़ी नू शाट दे ने, उस तो बाद बिलकुल थोड़े लफज़ां दे वेच, माची वाड़े दे जड़ा हाल है, ते अला यार का जोगी दी गल कर दे हो केंदा डंड़क में फिरे राम तो सीता थी बगल में, वो फक्रे जहां हिंद की माता थी बगल में, लश्मन सा बरादर, वो पै तसकीन जगर था, वो सीता सी पती बरत से बन राम को घर था, वो केंदा भी तुसी बनवास दी गल कर दे ह तरमपत्नी नाले, उदा प्रान आले, उदा सेवक हनुमान नाले, उदा जंगल वेच भी मंगले, जे जंगल वेखना है तो गुरुग बैंचिंग भी त Northern लेखो पेरां वेच जोड़ा नहीं, सेर दे ताज नहीं बाज नहीं, कोई कोडा नहीं, बेसरोस पामे ओ पीरड थोड़ा है पर हो कहीं दे जे मुश्कला नाल कोई जूजिया है तो गुरुग बेंच सेंग मारा जे उस तरह निया प्रस्थितियां वे फिर जड़ी खिद्रानें दी टाप दे जंग होई है मुकसर साफ दी जंग ओ जंग भी इसकार के आद पोते भी जड़ लड़े यह भी सेंग वापस आके लड़े पहला ते ओ जाईर ऐसा ना करान तो उना प्रस्थितियां दे वेच्चे जदों कपूरा जड़ा है उनने वी एक किसम दा दो में पाख रखन दी कोशिश की ती क्योंकि ओधे को जागीर सी सरकार दी बहुत जादी और जिस तरह यह प्रस्थितियां वेच ओधे गुरु गुबेंज सिंग मारा सचे पाथचा ने युद कीता ना सिर्फ चमकार दी गड़ी वाड़ा इतिहास आद पोता लाशानी है जैसी खिदराने दी टावड जांगनों ही लेगे उदा भी बदल विशव दे वेच कोई होर नेगा मि बिल्कुल तानगुरु गुबेंज सिंग माराज दा जीवन है और बहुत महान है उस दा कोई अंत नी पाया जा सकता हुण समा इजाजत नहीं देंदा होर खुल के विचार कर सकीए तो हड़ा सूडियो वेच आके विचार करन देले बहुत बहुत तन्वाद है प्यारे दर्शको एसन ग्यानी जी सविंदर सिंग जी लो द्याना वाले जिनना ने बहुत ही विस्थार दे नाल दशमेश पिता तानगुरु गुबेंज सिंग माराज दे जीवन दे वारे विचार चर्चा के ती असी बाबानिया कहानिया प्रोग्राम दे विच गुर्बानी ते इतिहास दे विचो विचार चर्चा कर दें अगले हपते एक होर शक्षिये देनाल हाजर हुआँगे ता तक लिद्यो इजास्त वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की पत्ते